तू ही सागे है तू ही किनारा रूंडता है तो किसका सहारा श्री गुरुदयाल मलिक आजना युवनोंने गमी जाई तेवा संत शिक्षक अता तेवो वर्षों पहला अमर यात्र है संचरया 50 वर्ष पहला तेमनों जीवन आलेखन करतूपुस्तक मुखुल कलार्थी औने निरंजना कलार्थी जै समाजने आप्यू छे कि जहनी प्रस्तावना काका सहयं कालल करे लख़ी छै पुस्तक अने प्रस्तावना वच्चे खालारा जी तारा हाथ वकानों कि पचितारा पगला मदाऊं, जेवें मिठी स्पर्धाशा, एक भारेकम मुद्धो बन्ने माँ छेडायोँ चे अने ते छे अध्यात्मों अने चमतकारों. आपने चमत कारों थी आ कर्ष्वा टेवायला छीए अन्य अध्यात्म तो आपना माटे बो अगरो विश्य चे बाना बनने छेटे-छेटे रहेला मुद्दा अने आपना गळे उत्री जाई तेवी बात आजे करिये एक दिवसे एक फकीर घर पासेना अरस्तापरती गीत कातो पसार थेयों ते गीत नो अर्थातों साधकोनी सिध्धियों एक नुत्यकारना नखराओं जेवी छे तेथी ते पोतानों भाईयरूप देखाडे छे एवा नखराओं औने साचा नुत्यमा जमीन आसमालनों फर्क बस आवाद सांबलीने गुरुदाल मलिक जीए कदी पन सिध्धी मिलोवानी इच्छा न राकी औने सिध्धियों अध्यात्म जगत्मा काई विशेस अगत्य धराओती न थी तेवो तेवो एक समझीने पोते स्विकारे लिदू तेवो एक सूफी संत पासे ती गुड शक्तियों मिलोवानों एक मंत्र मांगेलों पने मंत्र माटेनी साधना पूरी करे त्या थोड़ाक चमतकारो थवाल लाग्या एमा ती अहंकार जन्यों एकले अखलाई नेमने शक्तियों मंत्र न स्वामी ने पाची सोपिनी दे ज्या अध्यात्मना क्षित्र नी वात आवी त्या गुड अनुभवन उल्ले खाववानों ज अने गुड अनुभवनी पाचल पाचल चमतकारो तो आववाना ज आखि दुनिया मां सामन्य मानस एक एवु प्राणी छे के जने अध्यात्म करतां चमतकारो माज वधारे रसोई छे कारण आगल जतां आवा चमतकार मार्फतेज भोड़ी दुनियाने अध्यात्मनों परीचे थाई छे गमेते धर्मना महान ग्रंथोल्यो लेख कोई पोतानी अभिरूची प्रामाने जात्यात्ना चमतकारो नोंदी लेवानू के उपजावी काडवानू पसंद करिऊ छे अध्भूत रस वगर सामन्य मानस ने भक्तिनी जाकरूती थरती न थे पन साची वातिय छे कि अध्यात्मना ख्षित्रे आवा चमतकारो ने कारणे मानसे जेतलू वेठियू छे जेतलू नास्तिकता ने कारणे पन वेठियू न थे अध्यात्मना उपासको ये कठोर थे न कयू छे के चमतकार अने अध्यात्मनों संबंचे अने नथी पाण अध्यात्मनी पाचल-पाचल कोईकवार चमतकारो आवे छे अत्वा थाई छे ये येनी ना न थे पन अध्यात्मना दरेक अनुभवी पासेती चमतकारों नी आशा राखी न शकाए केटलाक लोकों मां गूड शक्तियों अनाया से खिले तो तेवो चमतकार करी बतावे छे चतना अध्यात्मने अनुभव तो शुँँ चारीत्रनी निर्मलकाने बाबत्मा पन तेवो आगल वजेला होता नती आने केटलाक अनुभवी लोकों अध्यात्मने टोचे पूँचा चतना चमतकार्थी अलिप तज्रहा छे एक अध्यात्म पूरुष्ट एकाद इक्षत्रमा थोड़ी प्रगती थतावेत भगवानने प्रार्थना शरू करी दे के हे प्रभू मारे हाथे कोई काले कोई चमतकार न थाओ चमतकार्थी मनेशू मलवानू नाठक नो विक्षेप पाड़नारो नाहक अहंकार वदवानू अने परिणा में दम्भू भोरिले वानू हे भगवान तारी कृपाय आचूँशू के मारे हाथे जाने अजाने एक पन चमतकार न थाओ भगवान बुद्धे पन पोताना शिष्यो ने भार पूर्वक्कई वतुग जाओ धर्मनो प्रचार करो पन चमतकार मार्फते प्रभाव पड़वानो प्रयत्न न करशो तमार आउपदेश्नियने चारित्रनी जे असर थाई थेज खरी तेटला थी संत वश्मान जो एक क्रिस्ति संत विशे वाईका जे यह मने भगवान पासे मांगे लिदू हतु के भगवान मार्याथे चमतकार थवाना जो होई तो हे भगवान एकलू कर जे के मने एनी खबर न पड़े कहवायू के भगवान एक खास गोठवियू के यह संत रस्ता परती पसार थता होई औने एनी चाया आगल नहीं पन पाचल पड़ती होई औने यह पाचल पड़ती चाया माथी पसार थता लोको रोग मुक्त थता जाए लोको ए संत नी प्रार्थना अने सिद्धी विशे जानता हता तेथी चुप चाप एमनी पाचल जैने एनी चाया माथी पसार थता पंठायला लाब विशे ए संत आगल उलेक सर्खो पन कोई करतू नहतू बोड़ा भक्तोना खृस्ती साहित्यमा लोको ए पाड़ेलू ए संत नू नाम नुद्धायू छे दे सेंट अब दे होली शेडो काकासाय पकलल करका है छे ते यथार्थ छे मनुष्य मानसनी शक्तियों विशे आपने बोग उचु जानिये छी ए एकले आवा दाखलाव उपर अविश्वास पन नहीं कराए अन्य दाखलाव उपर थी आध्यात्मिक्तानू आरोपन पन करी नहीं शकाए आपने मड़ेली विवेक बुत्ती अई खप मा देवी चोई है एना वगर आपनों उद्धार ना थे तू ही सागे है तू ही किनारा रूंडता है तो किसका सहारा रूंडता है तो किसका सहारा